So guys there is a quick update on the PAN card Aadhaar card linking process. तो आप लोगों को पता होगा कि 31 मार्च 2023 यहाँ पे लास्ट ड्यू डेट थी, लेकिन गवर्नमेंट ने अब उसको एक्सटेंड करके 30 जून 2023 कर दिया गया है। तो आप गाइस जो भी आप पैन कार्ड आधार कार्ड के अंदर जिनका नेम और डेट ऑफ बर्थ जो मिसमैच हुआ करता था, जिसकी वजह से वो लिंक नहीं करवा पा रहे थे, अब वो आराम से 30 जून तक करवा सकते हैं। और उसके बाद में भी गवर्नमेंट ने ये बोला हुआ है कि अगर आपका पैन कार्ड यहाँ पे इनऑपरेटिव हो जाता है या डीएक्टिवेट हो जाता है तो आप हज़ार रुपये की पेनल्टी का फीस का पेमेंट करके सिंपली आप अपने विद इन the thirty days जो है आप अपना पैन कार्ड भी यहाँ पे एक्टिवेटेड करा सकते हैं। इसके अलावा सेबी ने भी यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाली थी कि जो भी यहाँ पे डीमैट अकाउंट होल्डर्स है बेसिकली उनको भी लिंक कराना ज़रूरी है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है आपका पैन कार्ड अगर डीएक्टिवेट हो जाएगा तो आपका जो डीमैट अकाउंट है वो भी यहाँ पे जो है डॉर्मेट हो जाएगा, जिसके अंदर आप कोई भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट रिलेटेड एक्टिविटी नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा गाइस यहाँ पे सेबी ने भी जो है जितने भी डीमैट अकाउंट्स थे उसके अंदर नॉमिनेशन की जो ड्यू डेट थी वो 31 मार्च 2023 कर रखी थी और वो भी अब इन्होंने एक्सटेंड करके 30 सितंबर कर दी है। तो आपके जितने भी डीमैट अकाउंट है उसके अंदर अगर आपने नॉमिनेशन का बेसिकली डिक्लेरेशन नहीं दे रखा है, जो कि एक ऑनलाइन प्रोसेस होता है, तो वो सिंपली अगर आप दे सकते हैं। और उसकी जो ड्यू डेट थी वो लास्ट यहाँ पे 31 मार्च थी, तो अब घबराने की जरूरत नहीं है अगर आपने नहीं दिया है तो। अगर पहले की अगर मैं बात करूँ तो आपका डीमैट अकाउंट यहाँ पे बंद हो सकता था, लेकिन अब यहाँ पे एक्सटेंड होके बेसिकली उसकी जो ड्यू डेट है वो 30 सितंबर यहाँ पे कर दी गई है। और guys PAN card Aadhaar card link कैसे करना है तो इन सभी के सपोर्टेड वीडियो लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आपका जो भी डीमैट अकाउंट है आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, तो आपको सॉल्यूशन मिल जाएंगे कि अपने डीमैट अकाउंट के अंदर आपको नॉमिनेशन वगैरह कैसे फिलअप करना है।